दुनिया में इंसान एक तरह से पैदा होते हैं, यहाँ कोई मुख से पैदा हो रहा है, कोई धुजाओं से पैदा हो रहा है, कोई जंगे से पैदा हो रहा है, दुनिया चांद पर जा रही है और आप गाय गोपर कोमुत में बिज्ञान ढूड़ रहे हैं, यह अमबेड़कर जै मंडल और दूसरे हाथ में परशुराम की कटार ये कभी नहीं चलेगा वरना पिढ़ियां आपको माफ नहीं करेंगे विश्डू मंदिर परशुराम मंदिर बनवा के बहुजन से सरवजन करवा के आपके आपने आने वाली पिढ़ियों को जवाब देपाएंगे इस देश में जब स्कूल, कॉलेज और विश्डू विद्याले के लिए अंदोलन होना चाहिए तो मंदर मश्युद के लिए अंदोलन हो रहा है ये अंबिटकर के सपनों का भारत है जो लोग जोक्टर अंबिटकर का नाम लेते थे वो आज आली शान महलों में रह रहे हैं और जोनों ने उनके किताबों को एक किया वो आज ऐसे तूटे-फूटे भर में रह रहे है जो बेच रहे हैं भारत को मैं चैन से कैसे सोजाओं सोगंद मुझे इस मिटी की मैं देश नहीं बिखने दूँगा और हो क्या रहा है सिक्षा भिग गई है हवाई चपल वालों को जहाज में जलाएंगे जहाज भिग गया एरोप्लेन भिग गया रेलवे भिग गई सरकारी नौकरी माइनस वन परसंट पची है आपका रिजर्वेशन कहां बचा है यह अंबेटकर के सपनों का भारत है क्या उसे कैसे बनाया जाए और उसमें बुद्ध जीवियों की क्या भूमिका हो सकती है इस बात में हमें अपनी बात कहनी है और आपने मुझे बुलाने का जोखिम भी उठाया है तो मैं पूरे भरोसे पर खरा उतरूँगा क्योंकि न तो अभी मैं किसी पार्टी का बिधायक हूँ न संसद हूँ और न मुझे आपका वोट चाहिए यह एक वैचारी का योजन है क्योंकि आपने डॉक्टर अंबेटकर से लेकर के तधागत बुद्ध का नाम लिया है यहां से सच बोलना बहुत ज़रूरी है और आपके विशए पर पहली मेरी बात यही है कि बुद्ध जीवियों की आज सबसे बड़ी भूमिका क्या है पहली बात तो यह कि मैं अपने को कोई बुद्ध जीवी नहीं मान रहा अभी तो हम सीख रहे मैं उस जमीन पर हूँ जहां अभी आज अलीगड में हम अनंत्राव अकेला साब से मिलकर आए और मानिवर कांशी राम का संग्रह लेकर आए कि डॉक्टर अंबेटकर ने जितना, जो बात कही थी, meeनवर कांशिराम ने, डॉक्टर अंबेटकर ने किताबों को जोड़ा मने लोगों को जोड़ा है, उनके साथी से यह उरजा ले कर आया, उनका घर देख कर के आया, जिस घर में वो रह रहे है, और उनकी पीड़ा भी वो आज ऐसे तूटे-पूटे घर में रह रहे हैं। इसलिए जरूरत इस बात की है कि आप कहीं उस रास्ते तो नहीं जा रहे कि जैसे देवी देवता का नाम लेकर के राजनीत हो, माला पहनाया जाए आप वहाँ पर डॉक्टर अम्बेटकर को रख देंगे तदागत बुद्ध को रख देंगे तो हमारे जैसे लोग उसके खिलाब कड़े होंगे पहली बार और उस समय उन्होंने कहा था बुद्ध जीवियों की भूमिका मैं कोट करते हुए डॉक्टर अम्बेटकर को ये बात कह रहा हूँ 1956 में डॉक्टर अम्बेटकर ने एक वाग के कहा एक सभागार में कि मुझे पढ़े लिखे लोगों ने धोका दिया है और वो धोका क्या था वो हमारे जैसे लोगों ने धोका दिया हम उन्हें धोका दे रहे हैं मैं अपने को शामिल करके ये बात बोल रहा हूँ हम महौल बदला है तो डॉक्टर अम्बेटकर के बिना आप किसी का काम नहीं चल पा रहा है सब नाम ले रहे हैं डॉक्टर अम्बेटकर का और वो लोग भी नाम ले रहे हैं जो अपना सारा काम डॉक्टर अम्बेटकर के खिलाफ कर रहे हैं इस खत्रे से बचना जरूरी है मैं कोट पढ़ रहा हूँ 1940 में किताब का नाम है पाकिस्तान और दे पार्टीशन आफ इंडिया डॉक्टर अम्बेटकर क्या लिख रहे हैं आप सुनिये अगर हिंदू राज हकीकत बनता है तब वो इस मुल्क के लिए सबसे बड़ा अभिशाप होगा हिंदू कुछ भी कहें हिंदू राज, हिंदू धर्म समानता, स्वतंतरता और बंधुत के लिए खतरा है उस आधार पर वो लोगतंतर से इस मेल नहीं खाता है हिंदू राज को किसी भी कीमत पर रोका जाना चाहिए डॉक्तर भीर आरंबेट कर कह रहे है इसलिए मैं इस मंच का इस्तेमाल केवल अपने विशे के लिए कर रहा हूँ आपने मुझे विशे दिया है कि पुद्धिजीवियों की भूमिका क्या होगी तो पुद्धिजीवियों की भूमिका यह होगी कि आँख में आँख डाल करके वह सच कहा जाए जो वक्त में कहने पर जेल में भेजा जा रहा है दूसरी बात डॉक्टर अंबेटकर के सपनों का भारत कैसे बनेगा आप ये कहेंगे कि हमने उनकी मूर्ती बनवा दी उनका आवास जो पुराना आवास था उसको बना दिया हम आपको धन्यवाद कहेंगे फिर आपसे पूछेंगे कि डॉक्टर अम्बेटकर के सपनों के भारत में क्या था आप कहरें सिक्षा थी तमाम नेता लोग है मैं किसी का नाम नहीं लोगा बुद्ध जी वी इशारों में बात करता है हम किसी व्यक्ति और नेता को इतना महत्तु क्यों थे कि उसका नाम लेने की ज़रुत पड़े अब मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ डॉक्टर अम्बेटकर, बिर्सा, फूले, पिर्यार लिहां से लेकर तथागत बुद्ध तक सबसे महत्तु लड़ाई कौन से थी सिक्षा की आपने भी कहा सिक्षा की लड़ाई अगर सबसे महत्तु पूण है और सिक्षा के लिए सारा काम हो रहा है तो एक बात बताईए इस देश में जब स्कूल, कॉलेज और विश्विद्याले के लिए अंदोलन होना चाहिए तो मंदर मज्युद के लिए अंदोलन हो रहा है कि अंबिट करके सपनों का भारता है कितने नए विश्विद्याले और स्कूल बने मैं विश्विद्याले में पढ़ा रहा हूँ दिल्ली विश्विद्याले में आज तक अभी टंपरेरी प्रोफेसर हूँ और मुझे इस बात की चिंता नहीं है इसलिए सच बोलूगा अब मैं आपको तथ दे रहा हूँ पहली चुनवती आज के नोजवानों की नई सिक्षा नीती बनाई गई है मतीन क्लॉज उसके बता रहा हूँ पहला स्कूल जो पर हर एक गाउं के पास स्कूल बनाए गए थे उन स्कूलों को अगर तीन हजार से कम विद्यार्थी है तो उन्हें मर्जर या क्लोजर की पॉलिसी के तहत बंद किया जाएगा और गाउं में मेटा स्कूल बनाए जाएंगे बताए ये सिक्षकरांती है दूसरी बात 45,000 डिगरी कॉलेज इस समय इस देश में आज है नई सिक्षांती 2020 कह रही है कि 20 साल में 45,000 डिगरी कॉलेज को क्लोजर और मर्जर के जरिये 15,000 डिगरी कॉलेज पर लाया जाएगा उनके 3 ग्रेड बनाए जाएंगे इस देश में वन्ड बेवस्था बनाई गई थी दुनिया में इंसान में कोई भेद नहीं यहाँ पर इंसान और वो भी कैसे इंसान दुनिया में इंसान एक तरह से पैदा होते हैं यहाँ कोई मुख से पैदा हो रहा है कोई भुजाओं से पैदा हो रहा है पेरियार के सपनों का भारत है क्या, नई सिक्षानीति में क्या लिखा गया है, क्लास बढ़की बता रहा हूं, उन सब में graded autonomy दी गई है, उसका आसान भाषाम समझे, graded autonomy का मतलब है, तीन grade के universities आपके देश में चलेंगे, degree college से लेके universities, c grade के university जैसे government fund देगी, और उसमें government fund द जलेगा और उस इंस्टिट्यूट के ऊपर ये प्रेशर रहेगा कि वो अगले नैक नेशनल एकड़मिक एसोरेंस जो कमेटी है उसके नैक के रिपोर्ट के पहले वो ग्रेड को मोडिफाई करके बी ग्रेड में जाए बी ग्रेड में जो सेलिबस जो दिया जाएगा वह आध पैसा देगी और आधा इंस्टिट्यूट को अपने इंजेनरेट करना होगा और एक ग्रेड की इन्वस्टी वो ग्रेड इन्वस्टी होगी जिसको एक भी रुपया सरकार नहीं देगी सेल्फ फाइनेंस कोर्सेश चलेंगे और ग्रेड अटोनमी और बोर्ड आफ गवर्न के जलिए उनका पूरा काम चलेगा अब मैं आपसे सवाल पूछता हूँ जहां सबसे कम स्किल और सबसे कम पैसा रहेगा वहां क्या दलित पिछड़े आदिवासी पढ़ने जाएंगे आपके घर के बच्चे वहां जा पाएंगे और जहां फीस अगर एक लाख रुपय हो जाए तो वहां कितने दलित पिछड़े आदिवासी जाएंगे नई सिक्षा नीत के नाम पर इस देश में स्कूल से लेकर के विश्वविद्यालियों तक अंबानी और अडानी के हाथों बेच दिया गया है क्या यह अंबेटकर के सपनों का भारत है क्या और यह बात आप क प्रोफेशनल इंवस्टी खुली है वो सारी प्राइवेट इंवस्टी है किसी एक में रिजर्वेशन लागू है क्या नहीं है ना रिजर्वेशन अभी मुख्यमंतरी जी पूर मुख्यमंतरी जी बोल रहे थे एक समय जब रिजर्वेशन लागू हुआ तो 50-60 परसेंट जॉब हुआ करती थी तब आपको अरक्षन का लाब मिलता था आज क्या हुआ वो बेच रहे हैं भारत को मैं चैन से कैसे सोजाओं सौगंद मुझे इस में टी की मैं देश नहीं बिखने दूँगा और हो क्या रहा है सिक्षा बिग गई है हवाई चपल वालों को जहाज मै बिग गया एरोप्लेन बिग गया रेलवे बिग गई सरकारी नौकरी माइनस वन परसेंट बची है आपका रिजर्वेशन कहां बचा है यह अंबेटकर के सपनों का भारत है क्या यह मेरा सवाल है आपसे तीसरी बात जो सिक्षा और रोजगार दो बात हमने कर लिया अब आ सभा की आखरी बैठक में यह बात कही थी कि इस देश में सब को राजनितिक बराबरी दे दी गई हमने एक व्यक्ति एक वोट का अधिकार दे दिया है लेकिन अगर इस देश में सामाजी को और आर्थिक गयर बराबरी दूर नहीं हुई तो यह राजनितिक बराबरी का पहली बार आपके higher education में reservation लागू हुआ 1997 में schedule cast और schedule tribe को higher education में reservation मिला 2006 में मंडल की दूसरी अनुशंशा लागू होने के बाद higher education में OBC को reservation मिला और 2018 तक आते आते आप से दलित पिछड़या दिवासी higher education में बदास्ट नहीं हुए और आपने 13 पॉइंट रोष्टर लिया या 13 पॉइंट रोष्टर के सपनों का भारत का रोष्टर था क्या यह सवाल में आप से यह higher education का संकट है आपके सामने इस देश में पिछली बार 2 अप्रैल 2018 को इस देश के दलित पिछड़े आदिवासी पसमांदा लोग मुठी बाद करके इस देश की सड़कों पर क्यों उतरे थे क्योंकि उनकी SCHT Attrocity Prevention Act से छड़खानी की गई थी तब आप सड़कों पर उतर करें उनको जुकने को मजबूर किये दूसरी बार 13 पॉइंट रोष्टर इसलिए लाया गया था 2005 मार्च 2018 को पहली बार मैंने RTI लगाई है एक जनवरी 2020 तक इस देश में जो डेटा है मोव में डेटा आपके सामने रखना हूँ वो दिजीवी का मतलब केवल भावु भाशन देना नहीं होता OBC Reservation आया 2006 में उसके बाद इस देश में नई सिक्षा नहीं थी आगए पहली बात तो ये समझिएगा कि अब पूरी प्राइवेट सिक्षा अब प्राइवेट हातों चली जाएगी New Education Policy करती है 40% सेलबस अब Online Mode में चलेंगे कितने घरों के पच्चे ऐसे हैं जो वो अपने बच्चों को Mobile और Laptop दे सकते हैं एक मुख्य अतिती जी का भाशन चलाना था कितना मुश्किल होई मेरी अपनी क्लास में 50 विद्यारती पढ़ते हैं और Online में आज 25 विद्यारती बाहर हैं मैं दाविस करता हूँ वो 25 विद्यारती दलित पिछड़े आदिवासी हैं जिनके घरों में Mobile नहीं है, Internet नहीं है, आप वहाँ नहीं सिक्षा ला रहे हैं आप बुनियादी जरुवत तो पैदा करनी पाएं, और मैं डेटा पढ़ रहा हूँ, एक जनवरी 2022 का डेटा, वो डेटा आपके सामने कह रहा है 97.6% OBC प्रोफेसर की पोश्ट खाली है, 95% सिडुल ट्राइव की पोश्ट खाली है, और 93.8% सिडुल काश्ट प्रोफेसर की पोश्ट खाली है डॉक्टर अम्बेटकर के सपनों का भारत का मतलब यह है, कि 85% दलित पिछड़े आदिवासी पसमन्दा के 85% प्रोफेसर होने चाहिए, 85% डॉक्टर होने चाहिए, 85% इंजीनियर होने चाहिए, और आप क्या बना रहे हैं तीसरा मुद्दा स्वास्ट का राष्ट बनने का मतलब क्या था? राष्ट बात का सर्टिफिकेट आज वो लोग बाट रहे हैं, जिन्होंने अंग्रेजियों से माफी मांग करके कहा था कि हमको पंशन दीजी, हम आपकी मदद करेंगे और वो लोग आज कह रहे हैं, उन लोगों को सिखा रहे हैं, जिनके पुर्खों के हाथों ने इस देश और दुनिया को रहने लायक बनाया हम क्रम कमेरा जाती के लोग हैं, कुर्मी, कुरी, लुहार, नाई, मोची, मला, निशाद और तमाम वो जातियां जिन्होंने हाथ से श्रम करके इस दुनिया को रहने लायक बनाया है, इस राश्ट को बनाया है बिरसा मुंडा, जैपाल सिंग मुंडा, अब्दुलकयू मंसारी, आसेम बिहारी, नरायन गुरू, ईवी रामा स्वामी नायकर पिर्यार, जोतिबा फूले, सावित्री भाई फूले और वहाँ से लेकर के शाहु जी से होते हुए, डॉक्टर रंबेटकर, डॉक्टर लोहिया, मंडल और कांशी राम, इन लोगों की वरासत ने, जिस राश्ट को बनाया, आज कोई और आकी हमसे कहता है, कि पहले कागज दिखाओ कि तुम इस देश के नागरिक हो की नहीं, नागरिकता इस देश के सबसे बड़ी जिम्मधारी है, आपके अपने जिले में भी एक मंदिर के नाम पर दंगा खराने वाले लोगों को पहचानिएगा, और उन संगठनों को पहचानिएगा, जो धर्म के नाम पर है, उनसे पूछिए कि आपके सिक्षा और रोजगार के है, कितना अंदोलन हुआ आपके सिक्षा और रोजगार के लिए, मविश्यो द्याले से हूं इसलिए सच बोल रहा हूं, आखरी बात, स्वास्त विवस्ता उस राष्ट की सबसे बड़ी जरूत थी न, पहले के जमाने में कहा जाता था कि तीन चीज़ें एक जिन्दगी की सबसे बड़ी जरूत है, रोटी, कपड़ा, मकान, इंसान होने की सबसे बड़ी जरूत क्या है, हमारे पुर्खों ने आत्मसम्मान अंदोलन चलाया, पेरिया रीवी रामस्वामी नायकर ने सल्फ डिगनिटी मूवमेंट चलाया, उसके बाद डॉक्टर अंबेटकर ने क कोरोना आया, दुनिया जब कोविड से लड़ रही थी, हमारे आँ का जा रहा था, गोबर्ग ले लो, गोवमुत्र पी लो, कोरोना दूर हो जाएगा, मैं एक सवाल पूछता हूँ, आप जिस धर्म की किताबों के नाम पर नफरत फैलाते हैं, आप जाए और अमेरिका में बोलिए कि हमारे आँ कुछ लोग ये बात कहते हैं कि महाभारत काल में इंटरनेट था, हम नाली के गैस से चाय बनाते थे, दुनिया जब विज्ञान और चेतना की बात कर रही, आप अपनी पीडियों को मूर्ख बना रहे हैं, आप उन्हें धर्म के नाम पर बीस, पचीस साल, तीस साल पीछे ले जा रहे हैं, अमेरिका में जाकर इस देश के प्रधान मंत्री कहते हैं, कि हम युद्ध के नहीं, बुद्ध के देश हैं, और यहां भारत में आकर के बुद्ध के खिलाब युद्ध छेड़े हुए हैं, हमें वो बात सच कहनी होगी, और उस समय ज जो दोस्त चुनाओ लड़वाते हैं ना, उनके हाथों बेच दिया गया है, आपके हाथ में कुछ बचा नहीं है, और वही बेचने के लिए आज कहा जा रहा है, कि हम मौद्री करर करने हैं, इस देश में यहां कमुक्य मंत्री दिल्ली में परचार कराता है, जिसके जेब म बेचे जाते हैं तो क्या कहा जाता है, प्रोड़क्टिव नहीं है, एयरपोर्ट क्यों बेचा जा रहा है, प्रोड़क्टिविटी नहीं है, सरकारी संस्थान घाटे में हैं, भेल बेच रहे हैं, रेल बेच रहे हैं, एयरपोर्ट बेच रहे हैं, एयरपोर्ट बेच रहे बैंक वालों ने हड़ताल किया था न, ये सारा कुछ बेच रहे हैं, क्या कहकर, productivity नहीं है, राश्ट ये घाटे में जा रहा है, दो सवाल, कोरोना में जब सब lockdown लगा था, तो आपकी जान किस अस्पताल ने बचाई थी, सरकारी अस्पताल ने की private अस्पताल ने, private अस्पताल ये सवाल है मेरा आप से, आप जिसको कह रहे हैं, ये घाटे में इसको बेच देना चाहिए, तो ये जो उन्द्योग पती, जो मुनाफ़ा कमाने के लिए आपके सर का बाल तक बेच दे, वो एक घाटे वाली कमपनी खरीदेगा क्या, हमारे पुर्खों ने इस देश को बन इल्हा बना दिया गया है, स्कूल, कॉलेज और विश्विद्याले जाने के नाम पर, वो बुली है, बना करके, सो मुसलिम महिलाओं को आनलाइन निलाम कर रहे हैं, वो अठारा और बीस साल के बच्चे हैं, आपकी पीडियां बरबाद कर दी गई हैं, और आप से कहा जा र दम पर उस इनवश्टी के प्रोफेसर बने हैं, किसी के वोट मांग कर नहीं बने, तब तक समझते थे कि हमारे पूरके, हमारे घर परिवार वाले महनत करके इलहाबाद इनवश्टी पढ़ाए और इलहाब इनवश्टी टॉप किया, दिल्ली इनवश्टी मुझा के प्रो से चल कर मैं आया हूँ वो सीड़ी मेरी आखों के सामने तोड़ी जा रही है और मंच पर आकर कि मैं आप से तालियां बज़वाने के लिए वो बात कहूं कि सब लोग खुश हो जाएं और कल को मुझे वाइस चैंसलर बना दें वो वाइस चैंसलरी किस काम की है कि कल वापस ज परचानिये जो आपके वहरचारिक दुश्मन है मैं OBC समाज से आता हूं और मैं OBC समाज को इक शिकायत करता हूं इस देश में जोतिबा फूले माली जाती से आते थे OBC थे डॉक्टर अंबेटकर ने अपना तीसरा गुरू बनाया था शाहुजी महराज OBC जाते के थे पे कि मैंने आदी हिंदू सभा बनाया है इसकी मंबर्शिप लेलो तो ब्रामणों ने का हम हिंदू थोड़े हैं हम तो आर यहां तब चौरसिया साब खड़े हुए और उन्होंने वह परचा फाड़ के कहा जब तुम हिंदू हम तो यह समझते थे दोनों एक हैं और जब तु नाम नहीं है मेरे अपने यादोहरों में पेरियार्ललैंस इन्हों क्या कहा था मान की बात कहके रहाओं बलिदान नसिंथा होते सुना बक बलिवेदी पर लाए गए नकाटे तेड़े पादब गए ल पारे चलाए गए विष्धारी को दूद पिलाया गया विशहीन सदा तड़ पाए गए यह कहा था पेर यार ललाई सिंग्या दोने और जब त्रिवडी संग बना 1930 में बिहार में और बाद में अरजक संग बना उत्तर प्रदेश में इन दोनों का नारा क्या था ब्राह्मणबाद की क्या पहचान गिटपिट बोले करे नकाम मनववाद की क्या पहचान अगिए फADAS κण एक समान हमारे डक्टर लोहिया ने कहा सो में पिछडा पावे सो में साथ संसो पाने बाधी गाट तब उसको जगदेव बाबु राम सुरूप वर्मा ने नारे को आगे बढ़ाया कि सो में नब्बे शोशित हैं शोशितों ने ललका रहा है धन धर्ती और राजपाट में नब्बे भाग हमारा है दस का शाशन नब्बे पर नहीं चलेगा नहीं चलेगा जो जमीन को जोते बैव वो जमीन का मालिक होए और राश्टपती हो या भंगी की संतान सबको सिक्षा एक समान सबको सिक्षा सबको काम वरना होगी नीध हराम और सब को सिक्षा दे न सके जो वो सरकार निकम्मी है और जो सरकार निकम्मी है वो सरकार बदलनी है आप नेताओं के गुलाम बन गए इसलिए क्योंकि आप एक जुट नहीं रहे अचानक कोई नेता आके कहता है कि आप चलो हिंदू धरम खत्रे में है अरे उससे रोक के पूछिए हमारा स्कूल और विश्विद्याले खत्रे में है तब तुम क्यों नहीं आए मेरी नौकरी कोरोना में चली गई तब तुम क्यों नहीं आए हमारी अर्थ बेवस्था डूब गई तब तुम क्यों नहीं आए और पचासी परसेंट हिंदू तब बनाते हो जब मुसल्मानों के खिलाब धंगा कराना होता है और उसके बाद दलित महिला थी सुनिए दलित महिला थी उतराखंड में खाना बनाकर स्कूल के बच्चों को खिलाती थी और दलित महिला की जाती देखकर समण बच्चों ने का हम खाना नहीं खाएंगे तब हिंदू धरम खत्रे में क्यों नहीं आया ये मेरा सवाल है उस महिला की जाती देखते हो क्योंकि वो दलित है इसलिए हम खाएंगे नहीं पूछिए उन लोगों से दो अप्रैल के भारत बंद के दिन वो लोग कहां थे जो केंदर से लेकर के राज में सत्ता में बैठे थे और दलित सीटों पर चुन करके गए थे पूछे उन लोगों से 13 पॉइंट रोश्टर आया तो वो कहां थे पूछे उन लोगों से नई सिक्षा नीत के नाम पर जब सब बेचा जा रहा है और आज आप कहरो पाकिस्तान कब्रिस्तान इस देश में हिंदो मुस्लिम की आग तब लगाई जाएगी जब दलित पिछड़े आदिवासी बच्चे अपनी सिक्षा रोजगार और स्वास की ब आपने ये बात जो कही थी ऐसे मंचों पर आप हमें नहीं भी बुलाएंगे तब भी भारत के समिधार और मंडल कमिशन ने एक नौकरी दे दी है हम वहाँ गुजारा कर लेंगे हमें आपका वोट नहीं चाहिए लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस मंच से घर जाने के बाद ये बहिलाएं और बच्चियां ये नौजवान अपने घर में अपने बाबू जी से पूछें कि दाप तो धरम को बचाने गए थे मेरी सिक्षा मेरी रोजगार मेरी नौकरी और मेरे देश को बेचने वालों के साथ क्यों खड़े थे ये सवाल आपसे पीड़ियां लेकि मैं जानता हूं कि मेरी बातों का कोई असर ने होगा पता ने अगली बार आप बुलाएंगे भी किने बुलाएंगे लेकिन मैं ये बात कहके जा रहा हूं जंगल में आग लगी चिड़िया पानी डाल रही थी और कुछ चिड़िया उस पेड़ से उड़ नहीं रही कविता लिखी है कि लाग लगी इस व्रिक्ष को जलने लागे पात उड़ते क्यों नहीं पक्षियों जब पंख तुम्हारे पास उन पक्षियों का जवाब ध्यान से सुनिएगा फल खाएं इस व्रिक्ष का गंदे की ने पात धरम हमारा यही है जलें इसी के साथ आपके लो किताब लिखी है उसको पढ़िएगा चमचा यूग उस किताब में कई किस्म के चमचे लिखे हैं 1932 में पूना पैट आज लोग कहते हैं गांधी बनाम गोडसे गोडसे की मूर्ती और गोडसे के नाम पर इस देश में दंगा बाबा साहाब ने कहा और यह बात हमें समझनी अपने पुर्खों का केवल नाम लेके फोटो पर माला चड़ा रहे हैं नौजवानियों के पीड़ी को समझाइए नहीं तो कल को आज रामाड देख रहा है टीवी पर कल राम मंदीर बनवाने चला जाएगा आपका घर लुट जाएगा वहां आप खड़े हैं तब डॉक् हैं और आखरी बात कहके जा रहा हूं इस देश में बहस चला रहे हैं यह गांधी बनाम गोडसे आप गांधी के साथ हैं कि गोडसे के साथ हैं मैं कहता हूं गांधी बनाम गोडसे में हम गांधी की हत्या करने वाले नहीं गांधी का जीवन बचाने वाले डॉक्टर अंब लोहिया के साथ हैं यह हमारी विरासत है आने वाली पिडियां हमसे पूछेंगी साहब कि जब देश लुट रहा था आपके बच्चों का भविश्य बरबाद किया जा रहा था दंगाई बनाया जा रहा था तब आप क्या कर रहे थे वो जो चिडिया जंगल में आग लगी थी ना तो चोच से पानी भरके उस आग पर डाल रही थी एक कुरसी से बिक करके हम चमचे हो गए मानेवर साहब की बात कर रहा हूं अपनी बात तो कह भी नहीं रहा मानेवर साहब ने कहा कि कई किस्म के चमचे हैं उसमें ओभी सी चमचों की भी बात की गई थी कुछ ओभी सी कहना है ना एक हाथ में जय भीम जय मंडल और दूसरे हाथ में परशुराम की कटार ये कभी नहीं चलेगा वरना पीडियां आपको माफ नहीं करेंगे बिश्डू मंदिर परशुराम मंदिर बनवा के बहुजन से सर्वजन करवा के आपके आपने आने वाली पीडियों को आप कहां खड़ें और वों कहां चले गए क्यों नहीं बाबा साब का बनाया हुआ है संगटन 85% लोगों का राज जिनों ने इस देश को हाथ से काम दिया उन्हीं लोगों को आज इनवस्टिम बैटकर एनेफस किये जा रहे हैं कितने लोग संसाद और विजान समाम बैटे रहा है अभिया योद्या जांकी है मतुरा कासी बाकी है किया जा रहा है और तुम अपनी चोच से पानी भर रही हो अलीगड के इस तबगार में उपस्तित लोगों आप से यही कहके जा रहा हूं उस चिडिया का जवाब उसने कहा था कि मुझे पता है कि मेरी चोच की एक पूद्ध पानी से यह जंगल की आग नहीं बुझेगी लेकिन जब इस देश में इस देश की आग का इस जंगल की आग का हिसाब मांगा जाएगा कि जब आरक्षण खतम कर दिया गया जब नीजी करण के हातों अंबानी अडाने के हातों पूरा देश बेच दिया गया जुलाहा मोची मला जो पसमांदा बनके मुसल्मान हुए 300 लोग लेंचिंग में मारे गए 300 में 12 परकाष्ट मुसलिम नहीं है यह कौन है 15 परसंट लोग जो पीछे खड़े होकर आपके बच्चों को दंगा कराने भेजते हैं और ग्री मंत्री का बेटा बी सी सी आई का चेर्मेन बनके करोन रुपया कमा रहा है आपके बेटे और उसके बेटे में यहीं फर्क है तो वह चिडिया उसने यहीं बात कही थी कि मुझे पता है कि जंगल की आग से मेरी चोंच के पानी से जंगल की आग नहीं बुझेगी मगर इस आग का जब इतिहास लिखा जाएगा तो मेरा नाम आग लगाने वालों में नहीं आग बुझाने वालों में सामिल होगा जै भीम, जै मंडल, जै संबिधान